हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बढ़िया होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। बच्चों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो। इससे पहले कि हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं, I would like to request you all कि प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। सो, बच्चों, जैसे कि हमारे काउंसलिंग के सेशन चल रहे हैं, तो काउंसलिंग में ही आपको इससे पहले हमने आईआईटी दिल्ली के बारे में, आईआईटी मद्रास के बारे में, कट ऑफ, उनके ब्रांचेस के बारे में बताया था। सो, आज हम आपके लिए लेके आए हैं IIT KANPUR के बारे में, ठीक है। IIT KANPUR में किस कट ऑफ पे, कितने मार्क्स पे आपको कौन सी ब्रांच पिछले सालों पे मिली है, उससे आप एक लमसम आइडिया लगा सकते हैं कि इस साल पे आप उसके ऊपर नीचे थोड़ा सा वेरिएशन करके ये ब्रांचेस आपको मिल सकती हैं, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को स्टूडेंट्स। सबसे पहले अगर हम बात करें कि इसमें कौन-कौन से ब्रांचेस हैं, लाइक अगर आप IIT KANPUR में एडमिशन लेना चाहते हैं सो आपको आपकी मनपसंद की ब्रांच मिल भी रही है कि नहीं मिल रही है, तो आप देखिए कौन-कौन से ब्रांचेस हैं यहाँ पे। कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग, जो कि बहुत से बच्चों का डिमांड होता है। सो बच्चों, अगर आपको कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग करनी है IIT KANPUR से, तो उसके लिए एटलीस्ट आपके पास 216 रैंक, जो लास्ट ईयर के डेटा के अकॉर्डिंग 216 रैंक गई है, ठीक है। 216 तक के स्टूडेंट को, इतनी रैंक तक के स्टूडेंट को कंप्यूटर साइंस मिल गया था और उसमें एवरेज मार्क्स कितने होने चाहिए बच्चों, 263, ठीक है। ये लास्ट ईयर का डेटा है और जनरल कैटेगरी के बारे में बता रहे हैं, आप उससे एक लमसम आइडिया लगा सकते हैं। क्लियर। नेक्स्ट अगर हम बात करें ब्रांच की तो मैथमेटिक्स साइंटिफिक कंप्यूटिंग, जिसकी रैंक स्टूडेंट्स कितनी है 1045, मतलब लास्ट ईयर की बताई गई है कि एक वन थाउजेंड फोर फाइव में इतने में क्या हुआ है, इस रैंक तक में इनका एडमिशन हुआ है इस पर्टिकुलर ब्रांच में, जिसमें एवरेज मार्क्स कितना है 210। Similarly B S in statistic and data science की अगर आप बात करेंगे तो 1280 पे ये रैंक गई है एंड 204 आउट ऑफ 360 में इतने मार्क्स अगर हैं तो उसकी इतनी रैंक पे आपको क्या मिल सकता है, डेटा साइंस मिल सकता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की तो 1297 पे, ठीक है, 1297 रैंक अगर आपकी है तो 203 मार्क्स पे आपको ये मिल सकता है, ये लास्ट ईयर के डेटा के अकॉर्डिंग। मैकेनिकल इंजीनियरिंग की 2823 मीन्स इतने तक के रैंक के स्टूडेंट को मैकेनिकल इंजीनियरिंग ब्रांच में एडमिशन IIT KANPUR के अंदर मिल सकता है। इसके ऊपर पर्टिकुलर इस पर्टिकुलर ब्रांच में आपको नहीं मिल सकता, मीन्स आप ये कह सकते हो कि ये क्लोजिंग रैंक है। बात समझ में आ रही है? ये पर्टिकुलर इस ब्रांच की क्या है स्टूडेंट, ये है आपके क्लोजिंग रैंक, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं बीएससी इन इकोनॉमिक्स, तो बीएससी इन इकोनॉमिक्स में 3167 तक की रैंक है, तो आपको इसमें एडमिशन मिल जाएगा, इसके ऊपर में इस पर्टिकुलर ब्रांच में नहीं मिलेगा। सो ये क्या है, इस पर्टिकुलर ब्रांच की क्लोजिंग रैंक है जिसका एवरेज मार्क्स कितना होना चाहिए आउट ऑफ 360 में 165, ठीक है। सो अगर एरोस्पेस इंजीनियरिंग की बात करें तो 3809 आ गई आपकी रैंक। केमिकल इंजीनियरिंग की बात करें तो 4063 एंड बीएससी इन फिजिक्स में 5358।
नाउ अगर हम बात करते हैं कि 5000 तक की आपकी रैंक है तो आपको इस पर्टिकुलर ब्रांच में एडमिशन मिल सकता है। सो, बच्चों लास्ट जो आप कह सकते हो कि IIT KANPUR के अंदर लास्ट किस रैंक तक के स्टूडेंट कितने रैंक होंगे कि आपको इस पर्टिकुलर कॉलेज के अंदर एडमिशन मिल सकता है। सो, आप देख सकते हैं 9523 तक के रैंक वालों को इस पर्टिकुलर कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है। ब्रांचेस बच्चों आपको देखनी पड़ेगी कि किस रैंक तक के में अगर आप आए हो तो आपको ब्रांचेस वो पर्टिकुलर मिल पाएगी कि नहीं मिल पाएगी, ठीक है। सो ये हो गया। सिविल इंजीनियरिंग की बात करेंगे तो 5000 रैंक आपकी हुई 5648 and material science is 6105 and BSc in chemistry 9197 and BSc in earth science 9523, ठीक है। आउट ऑफ मार्क्स कितने होने चाहिए, 115 मार्क्स। सो ये आप कह सकते हो कि क्या है, क्लोजिंग रैंक है, इसके ऊपर IIT KANPUR में एडमिशन नहीं मिल सकता, ठीक है। मीन्स ये आपके लास्ट ईयर के डेटा के अकॉर्डिंग। तो बच्चों अगर आपको एडमिशन लेना है IIT KANPUR के अंदर तो इतनी रैंक तक का आप एक अप्रॉक्सीमेट आइडिया लगा सकते हैं, ठीक है। सो बच्चों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट किसी और दूसरे आईआईटी के साथ और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ। Till then bye bye, take care.